नमस्कार दोस्तों, मैं प्राध्यापक बहिरम देवेंद्र, हिंदी विभाग, महाराजा जीवाजीराव शिंदे महाविद्यालय श्रीगोंदा, आप सभी लोगों का आज के पाठ में स्वागत करता हूं। प्रथम वर्ष हिंदी के सभी छात्रों को मैं कहना चाहूंगा कि आज हम लोग जो पाठ पढ़ने वाले हैं Vaky Shuddhikarn, हम सर्वप्रथम देखेंगे कि किन किन आधारों पर Vaky Shuddhikarn के प्रश्न हमें आ सकते हैं। विशेष रूप से हम सभी लोग जानते हैं संज्ञा संबंधी अशुद्धियां होती है, पद संबंधी अशुद्धियां होती है, उसी के साथ साथ विशेषण संबंधी अशुद्धियां होती है। ये किस प्रकार होती है इसको हम लोग अनुक्रम से देखने का प्रयास करेंगे। सर्वप्रथम दोस्तों हम देख रहे हैं कि ये जो हमें दिखाई दे रही है कि संज्ञा संबंधी अशुद्धियां, अब ये संज्ञा संबंधी अशुद्धियां हैं वो इस प्रकार है। विशेष रूप से कभी-कभी क्या होता है, हमें संज्ञा पद के प्रयोग में प्राय दो प्रकार की अशुद्धियां होती है। एक है जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, अनावश्यक संज्ञा पदों का प्रयोग। दूसरा है अनुपयुक्त संज्ञा पदों का प्रयोग। ऐसे संज्ञा पद जिनकी आवश्यकता न हो पर उनका प्रयोग किया जाए तो वहां अनावश्यक संज्ञा प्रयोग की या पदों की अशुद्धियां होती है। उदाहरणार्थ दोस्तों हमने यहां पर अशुद्ध वाक्य देखिए, मैं मंगलवार के दिन व्रत रखता हूं। अब देखिएगा, मैं मंगलवार के दिन व्रत रखता हूं, इस वाक्य को हम लोग फिर से शुद्ध करेंगे, लेकिन अशुद्धि क्या है यह पहले समझ लेंगे दोस्तों। यहां पर देखेगा दोस्तों, मंगलवार के दिन, आप मंगलवार यह दिन होता है, हम सभी लोग जानते हैं मंगलवार एक दिन का क्रम है, सोमवार, मंगलवार, बुधवार। तो हमें दिन शब्द का प्रयोग आवश्यक नहीं है। मैं मंगलवार, इसका शुद्ध वाक्य है, मैं मंगलवार को व्रत रखता हूं। इसका अर्थ यहां पर क्या है, मंगलवार के दिन के दिन की आवश्यकता नहीं है, मैं मंगलवार को व्रत रखता हूं, यह शुद्ध वाक्य है। अब दूसरा वाक्य देखिएगा दोस्तों, अब विंध्याचल पर्वत हरा भरा हो गया। अब विंध्याचल पर्वत हरा भरा हो गया। अब इस वाक्य में क्या है दोस्तों, विंध्याचल पर्वत हरा भरा। अब यहां पर ध्यान में रखिएगा, विंध्याचल पर्वत ही है, यहां पर्वत की आवश्यकता नहीं है, शब्द की आवश्यकता नहीं है। अब विंध्याचल हरा भरा हो गया, यह वाक्य शुद्ध है, पर्वत शब्द की आवश्यकता नहीं है, इसकी ओर गौर कीजिएगा। अगला वाक्य देखते हैं दोस्तों, उत्साह नामक शीर्षक निबंध अच्छा है। अब देखिएगा, उत्साह नामक शीर्षक निबंध अच्छा है। अब नामक शब्द और शीर्षक शब्द के अर्थ एक ही है। अब हमें नामक शब्द की आवश्यकता नहीं है क्योंकि शीर्षक शब्द नामक से महत्वपूर्ण है। अब नामक शब्द हमें निकाल देना है। उत्साह शीर्षक निबंध अच्छा है, यह वाक्य शुद्ध है।
अगला वाक्य है, प्रातःकाल के समय घूमना चाहिए। अब देखिएगा, प्रातःकाल यही समय का प्रतीक है। अब प्रातःकाल घूमना चाहिए, यह शुद्ध वाक्य है। यह ध्यान में रखिएगा, यहां पर आप लोगों की तार्किकता महत्वपूर्ण है। समाज में अराजकता की समस्या बढ़ रही है। अराजकता यही समस्या है दोस्तों, तो फिर समस्या शब्द की आवश्यकता नहीं है। समाज की, समाज में अराजकता की समस्या बढ़ रही है, उसकी जगह पर समाज में अराजकता बढ़ रही है। यहां पर ध्यान में रखिएगा दोस्तों, यहां पर जो अनावश्यक संज्ञा पद हमने जोड़ दिए हैं उन्हें हमें निकालना होगा, उसकी ओर ध्यान देना पड़ेगा। इसीलिए यहां पर समाज में अराजकता बढ़ रही है, ये वाक्य सही है। इस प्रकार आप लोग अनेक वाक्य देख सकते हो दोस्तों। तो हमने पहला प्रकार देखा, अनावश्यक संज्ञा पदों का प्रयोग, और उसके कुछ शुद्ध वाक्य करके देखें। आप देखते हैं दोस्तों उसका दूसरा प्रकार। दोस्तों हम देखते हैं अनुपयुक्त संज्ञा पदों का प्रयोग। ऐसे संज्ञा पदों का प्रयोग जो उस वाक्य के लिए अनुपयुक्त अर्थात गलत हो, अनुपयुक्त इसका अर्थ गलत हो, और उनके प्रयोग के कारण वाक्य में अनुपयुक्त संज्ञा पदों की अशुद्धियां होती है, तो उसे अनुपयुक्त संज्ञा पदों का प्रयोग की अशुद्धियां कहती, कहते हैं। आप देखिएगा दोस्तों, यहां पर हम लोग कुछ वाक्य देखेंगे। गले में गुलामी की बेड़ियां पड़ी रही। आप देखिएगा वाक्य, गले में गुलामी की बेड़ियां पड़ी रही। अब बेड़ियां कभी भी गले में नहीं होती दोस्तों, यहां पर पैरों में होती है, तो यह ध्यान में रखिएगा, पैरों में गुलामी की बेड़ियां पड़ी रही, ध्यान में रखिएगा। यहां गला शब्द जो है अनुपयुक्त है, गलत है, यहां पैरों में गुलामी की बेड़ियां होनी चाहिए। दंगे में, दंगे में गोलियों की बाढ़ आ गई, दंगे में गोलियों की बाढ़ आ गई। आप देखिएगा पानी की बाढ़ आती है तो गोलियों की क्या आती है, बौछार आती है। दंगे में गोलियों की बौछार आ गई, यह वाक्य शुद्ध है। रेडियो की उत्पत्ति किसने की, ध्यान में रखिएगा, उत्पत्ति ये क्या होती है दोस्तों, नैसर्गिक होती है। हमें उत्पत्ति नहीं चाहिए, आविष्कार चाहिए। रेडियो का आविष्कार किसने किया, यह वाक्य शुद्ध है। आपके प्रश्न का समाधान मेरे पास नहीं है। अब आपके प्रश्न का समाधान, समस्या का समाधान होता है, प्रश्न का उत्तर होता है, यह ध्यान में रखिएगा दोस्तों। समस्या का क्या होता है, समाधान होता है। प्रश्न का क्या होता है, उत्तर होता है। तो आपके प्रश्न का उत्तर मेरे पास नहीं, यह इसका उत्तर है।
हमारे देश के मनुष्य मेहनती हैं। अब देखिएगा, हमारे देश के मनुष्य मेहनती हैं। आप देखिएगा दोस्तों, मनुष्य शब्द यहाँ पर गलत है, हमारे देश के लोग मेहनती हैं, यह वाक्य शुद्ध है, इसकी ओर भी ध्यान देना है। इस प्रकार दोस्तों हमने अनुपयुक्त या गलत वाक्य के जो प्रयोग है, शब्दों के शब्दों का हमने जो उपयोग किया है संज्ञाओं का, तो उनको हटाकर हमें सही संज्ञाओं का प्रयोग करना है। उस प्रकार हम लोग वाक्य शुद्ध कर सकते हैं। हिंदी में कभी-कभी सर्व सर्वनामों के अशुद्ध तथा गलत प्रयोग होते हैं। अब उन्हें टालने के लिए हमें क्या करना चाहिए, इसकी ओर ध्यान देना चाहिए। अब इसके लिए उदाहरण देना ही महत्वपूर्ण है। मोहन और मोहन का पुत्र दिल्ली गए हैं। अब देखिएगा, हमने मोहन शब्द का दो बार प्रयोग कर लिया। यहां पर क्या किया, मोहन शब्द का दो बार प्रयोग कर लिया। मोहन और मोहन का पुत्र, मोहन और उसका पुत्र दिल्ली गए हैं, ये वाक्य शुद्ध है। मेरे को कुछ याद नहीं आ रहा। अब देखिएगा, मेरे भी प्रयोग किया है, को भी प्रयोग किया है, मेरे को शब्द गलत है, असर्वनाम गलत है, उसकी जगह पर मुझे कुछ याद नहीं आ रहा, यह शुद्ध वाक्य है। मेरे को बाजार जाना है, मुझे बाजार जाना है। तेरे को क्या चाहिए, तुझे क्या चाहिए। दूध में कौन गिर गया। अब देखिएगा, दूध में कौन गिर गया, अब कौन गिर गया मतलब दूध में क्या गिर गया। देखिएगा शुद्ध वाक्य क्या है, दूध में क्या गिर गया। तुम तो तुम्हारा काम करो, तुम तो अपना काम करो, तुम्हारा शब्द यहां पर गलत है। तेरे को अब जाना चाहिए, तुझको अब जाना चाहिए, यह वाक्य शुद्ध है। आंख में कौन पड़ गया, आंख में क्या पड़ गया, यह ध्यान में रखिएगा। आंख में क्या पड़ गया यह वाक्य है, कौन शब्द का यहां प्रयोग नहीं करना है। इस प्रकार अनेक वाक्य हम आप लोग शुद्ध करके देख सकते हो। आ, ये आप ध्यान में रखिएगा, जितनी आपकी प्रैक्टिस होगी, अभ्यास होगा, उतने आप लोग वाक्य शुद्ध कर सकते हो। इस प्रकार दोस्तों हमने देखी सर्वनाम संबंधी अशुद्धियां। आप देखते हैं दोस्तों, तीसरे प्रकार की अशुद्धि है विशेषण संबंधी अशुद्धियां। ध्यान में रखिएगा, विशेषण संबंधी अशुद्धियों में विशेषण का प्रयोग विशेष्य संज्ञा एवं सर्वनाम के लिंग और वचन के अनुसार किया जाना चाहिए। हम सबको पता है लिंग और वचन के अनुसार किया जाता है। वाक्य में कई बार अनावश्यक, अनियमित और अनुपयुक्त विशेषण का प्रयोग हो जाता है, जो वाक्यों को अशुद्ध कर देते हैं। इसकी ओर ध्यान देना है। अब इसके लिए क्या ध्यान में रखेगा दोस्तों, अशुद्ध वाक्य देखिएगा, आज उसके गुप्त रहस्य का राज खुल गया। रहस्य ही गुप्त होता है, यहां पर गुप्त विशेषण की आवश्यकता नहीं है। आज उसके रहस्य का राज खुल गया।
उनकी आजकल दयनीय दुर्दशा है। आप देखिएगा दोस्तों, दयनीय दुर्दशा की जगह पर दयनीय हालत है, यह ध्यान में रखिएगा, यह महत्वपूर्ण शब्द है। वह डाल वह डाल महीन है। महीन का अर्थ यहाँ पर पतला नहीं होता दोस्तों, वह डाल पतली है। यह सबसे सुंदरतम साड़ी है। यह सबसे सुंदरतम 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 का अर्थ है तो सुंदर में से सुंदर, तो यह सुंदरतम साड़ी है, ये इसका उत्तर है। इसके बाद देखिए दोस्तों, वाक्य देखिए, उसे भारी प्यास लगी है, उसे भारी प्यास लगी है। पानी के लिए भारी शब्द नहीं है, उसे बहुत प्यास लगी है। धोबिन ने अच्छी चादरें धोई, धोबिन ने चादरें अच्छी धोई। देखिएगा यहाँ पर दोस्तों, क्या अच्छी चादरें थी या चादरें अच्छी बनी? तो अच्छी चादरें धोई ये शब्द गलत है, चादरें अच्छी धोई, हमें सिर्फ क्या करना है, स्थान बदलना है। अच्छी की जगह चादरें और चादरें की जगह अच्छी, यह ध्यान में रखिएगा। यहां पर हम लोग गलती कर सकते हैं, इसे हमें ध्यान देना है। जीवन और साहित्य का घोर संबंध है। अब घोर शब्द नहीं प्रयोग करना है, जीवन और साहित्य का घनिष्ठ संबंध है, इसकी ओर ध्यान देखिएगा। घनिष्ठ और घोर का जो अर्थ है वह ठीक से कहां प्रयोग में लाना है यह पता होना चाहिए। घातक विष सुंदर शोभा बुरी कुवृष्टि। अब देखिएगा, घातक विष, विष हमेशा घातक होता है दोस्तों, और घातक विष तो यहां पर विष होता है, शोभा सुंदरी होती है, शोभा सुंदरी होती है, कुवृष्टि का अर्थ बुराई होता है, तो विष शोभा कुवृष्टि ये तीन ही शब्द का प्रयोग कीजिए। मतलब उदाहरण के लिए दिए गए हैं, ध्यान में रखिए दोस्तों, ये पूरा वाक्य नहीं है, लेकिन घातक विष, यहाँ पर विष के लिए घातक प्रयोग, विष घातक ही होता है तो घातक की आवश्यकता नहीं। शोभा सुंदरी होती है तो सुंदरता की जरूरत नहीं है। कुवृष्टि की जगह अर्थ ही बुरा होता है तो बुरी ये इस विशेषण की आवश्यकता वहां पर नहीं है। इस प्रकार अनेक वाक्य हम लोग अशुद्ध वाक्य शुद्ध करके देख सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, हम लोगों ने संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण संबंधी अशुद्धियां देखी। अब देखते हैं क्रिया संबंधी अशुद्धियां। वाक्य में क्रिया का प्रयोग कर्ता के लिंग एवं वचन के अनुसार किया जाता है, हम सभी लोग जानते हैं दोस्तों, हम कोई अब छोटे बच्चे नहीं हैं, लेकिन फिर भी अन्यथा वह वाक्य अशुद्ध समझा जाता है। इस अशुद्ध को वाक्य अशुद्धि को वाक्य की क्रिया संबंधी अशुद्धि कहा जाता है।
क्रिया संबंधी अशुद्धि के प्रमुख रूप इस प्रकार हैं। अनावश्यक क्रिया का प्रयोग, अनावश्यक क्रिया का प्रयोग न होना, कभी-कभी करते हैं कभी नहीं करते। अनुपयुक्त क्रिया, अनुपयुक्त क्रिया हिंदी में कुछ विशेष संज्ञाओं के लिए विशेष क्रिया का ही प्रयोग होना चाहिए और उसी के साथ-साथ स्थानीय बोली के प्रभाव से भी हमारे वाक्य अशुद्ध होते हैं। हम मराठी भाषिक लोग हैं तो मराठी भाषा के प्रभाव के कारण भी हमारे विशेषण बदल सकते हैं, क्रिया में परिवर्तन हो सकता है, शायद गलत क्रिया प्रयोग में ला सकते हैं, ऐसे भी प्रकार होते हैं। तो क्रिया संबंधी इस प्रकार अनेक अशुद्धियों के प्रकार हैं, तो उसके, उसके कुछ वाक्यों के हम लोग प्रयोग देखेंगे, उदाहरण देखेंगे। आप देखिए दोस्तों, यहाँ पर कुछ वाक्य हैं कि राम और सीता वन को गई। राम और सीता वन को गई में जगह पर हम लोगों को जो पहला करता है राम, राम और सीता वन में गए, यहाँ पर गए शब्द का प्रयोग करना है, गई शब्द का प्रयोग नहीं करना है। यहाँ पर क्रियापद हमारा गए महत्वपूर्ण है। उनकी बातें सुनते सुनते कान पक गया, सुनते सुनते बहुत सारी बातें थी तो पक गए महत्वपूर्ण है, कान पक गए अनेक वचन में आना चाहिए। मेरी बहन दिल्ली से वापस आया है, आप सबको पता है मेरी बहन दिल्ली से वापस आई है, ये वाक्य शुद्ध है। यहाँ अशोभनीय वातावरण उपस्थित है, यहाँ अशोभनीय वातावरण है, उपस्थित शब्द की आवश्यकता ही नहीं है दोस्तों, क्या जरूरत है उपस्थित की, अशोभनीय वातावरण है, हमारा काम पूरा हो गया। अब और स्पष्टीकरण करने की आवश्यकता नहीं है। अब देखिएगा, अब और स्पष्टीकरण की आवश्यकता नहीं है, करने की जरूरत नहीं है सर। दोस्तों देखिएगा, करने की जरूरत नहीं है, अब और स्पष्टीकरण की आवश्यकता नहीं है। वह सिलाई और अंग्रेजी पढ़ती है, वह सिलाई सीखती है और अंग्रेजी पढ़ती है, ये ध्यान में रखिएगा, सिलाई सीखी जाती है, पढ़ी नहीं जाती, अंग्रेजी पढ़ती। इन्होंने क्या किया, सिलाई और अंग्रेजी को एक साथ पढ़ने के साथ जोड़ दिया। वह तो खाना और चाय पीकर सो गया, वह तो खाना और चाय पीकर सो गया, वह तो खाना खाकर और चाय पीकर सो गया, यह वाक्य शुद्ध है। खबर सुनकर मैं विस्मय हो गया, खबर सुनकर मैं विस्मित हो गया, यह ध्यान में रखिएगा, विस्मित शब्द का प्रयोग कीजिए। मैं माताजी को खाना डालकर ऑब्लिक देकर आई, इसमें से क्या चुनना है, दोनों गलत है। मैं माताजी को खाना परोस कर आई, खाना डालकर नहीं आते, देकर नहीं आते, परोस कर आते हैं। मैं माताजी को खाना परोस कर आई। दान दिया, दान कभी देते नहीं, दान किया शब्द का प्रयोग कीजिए, दान किया। इस प्रकार दोस्तों हम लोगों ने व्याकरण संबंधी अशुद्धियों के कुछ वाक्य देखेंगे, उनका शुद्ध Vaky Shuddhikarn किया है। आप धन्यवाद। जय हिंद, जय कर्मवीर।